तो मतलब कि 102 किलिमेटर इसमें काफी वाज वी थी तक्ता लेंप है वो फ्यूज हो चुका है कभी-कभी जलता है गई वार नहीं चलता है एकाइस वेलकम टैक टो दन वी वीडियो काफी टाइम बाज शूट हो रहे है तक्रिम तक्रिम कोई ट्रों में नहीं हो गया है मैंने यूट्यूब बे को भी लॉंग वीडियो अप्लोड नहीं किया तो सबसे पहले मुस्कारीजन में बताता हूं कि आपको जैसे पता वागे कि मेरे बास इक आईफोन था और वह मैंने शेल कर देशा तो उसके बास जीए जो मैंने फोन लिया था रेडमिकर नोट टाइंट प्रो तो इसमें क्वाल्टी इतनी अच्छी नहीं आ रही तो मैं थोड़ा सा डी मोटिवेट हो चुगा था तो अब सब ठीक है और सब मोटल है तो यह बाइक है जो यह मेरे पंद्रा नहीं सोरी 12,000 किलोमेटर चल चुकी है तो मैंने सुझे कि आपके लिए चोटी सी वीडियो बनायता हूं कि जो इसका ओनर से घुज़ू है वह आपको इस वीडियो में आज देने वाला हूं सबसे वहले दोस्तों मैं आपको इसका किलोमेटर दिखा देता हूं कि यह किलोमेटर चले हुई है तो अवीडर देख सकते हैं कि यह वाईक है यह 12,225 किलोमेटर चल चुकी है तो इसको एक साल भी हो चुका है तो इसका रिव्यू मैपको आज देने वाला हूँ इंजन की तरफ से मैपको बताता हूं कि 12000 चालने के बाद अभी इंजन में किसी अपरागी कोई भी दिक्कत निये कोई भी जो भी दिक्कत होते हैं मिसिंग बगारा जो भी है भी कोई नहीं है इसकी मैंने फॉर्थ सर्विस करा दिये जो कि मेरे को 1200 रुपए की पड़ी थी जो इसकी पेड़ सर्विस थी बग की इंजन की तरफ से कोई दिक्कत निये और एक दुमक्ष रही है और माइलेज हलंकी बात करते हैं इसकी जो suspension अब कि इसमें कोई दिक्कत है तो है इसमें जो के फ्रंड स्वाक करें इस पर जब विए जब यहां को चलाने से पहले मतलए इसमें यहां से कोई आवाज आती रहती है मैं जैसे चीन चीन की आवाज बलकि यहां आफ-्रोडिंग में जैसे आपकी बाइक की दो किलमेटर चलेगी तो एक तुछ किलमेटर चलने के बाद इसक एक और दिखत मुझे आई थी वो था इसका जो ये बाइक का कॉंसेट है तो ये खाराब हो जोगा था मतलब जैसे जैसे आपकी बाइक के निचे कोई खड़ा था या फिर स्पीड ब्रेकर बगएरा तो ये जो इसका कॉंसेट यहां से कवा जाती थी जो कि मैंने सर्विस के जब मैं गया था तो वहां पर मैंने इसको थोड़ा टाइड कर वा लिए था और उसके बाद यहां से कोई वीवरार की हुई दिखके दोगेरा नहीं थी तो बात कर लेते हैं इसके टाइर्स की तो मेरे बाई कर बारे या शाड़े बार हजार किलोमेटर चल पड़ी है और इसको फूर से कतिम होने वाले हैं हलंकि अभी मेरी खास से दस अब पांच-फ़जार क्लमेटर आराम से निकाल देंगे आपको दोनुसाइट से चेक कर वाले तो अब है ठीक है तो यहां थोड़ी कहँआ पड़ा लग गया है पांच-फ़जार क्लमेटर आराम से चली पड पांच-फ़जार क्लमेटर इसमें काफी वाजवी थी तक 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 तो मैं आपको यह सजेशन करूंगा कि यह आपकी चैने स्काप पैट्रों से बिल्कुल भूशना कर रहे हैं हाँ आप इसको डिजल से वस्क कर वासकते हैं तो गाइस बात कर लेते हैं जो इसकी लोगी इसमें नहीं है कि अपको स्टार्ट करके दिखाएता हूं इसको अभी में आउन करता हूं कि अभी देशते हैं कि जो लैंप यह नहीं जल रहा है अभी जल पड़ा कि अगर आपको कुछ भी सवाल बगारा पूछने तो आप मुझे कोमेंट करके बता सकते हैं कि आपकी बाइक नहीं दिक्कत है तो मैं आपको उसके बार मैं आपको बता दूँगा कैसे आपको ठीक करवा सकते हैं या जो भी है अगली वीडियो में तब तक लिए जय हिंजा भारत